चलिए सर एक मुंसिपल टेक्स के उपर कुश्चन ये भी आपके किताब का सवाल कितने केसिस हैं? तीन हम भी तीन केसिस बना लेते हैं एक सवाल करते हैं मुंसिपल टेक्स पे यानि सर तीन लाइन के अवशक्ता है हमें एक ओहो दो तीन चलिए सर तीन केसिस है और तीनों केसिस को हम मुंसिपल टेक्स में कह देंगे जी हाँ सवाल हर किसी को सामने विजवल होना चाहिए नहीं विजवल है मैं नीचे कर देता हूँ इतना ही सवाल है सर केस नंबर वन यानि वन हाउस सेकिंड हाउस एंड थर्ड हाउस यहाँ एक पर्टिकुलर यह सिर्फ प्रैक्टिस के लिए कोश्चन है ऐसा सवाल पेपर में नहीं आए कहाँ थियोरी आ सकता है इस पर से सर सबसे पहले कहता है हाउस नंबर वन में यहाँ पर यह याद रखिए क्या कहता है नंबर ओफ आइडिन्टिकल यूनिट सर यहाँ यानि दो घर है एक घर के दो टुकडे है आइडिन्टिकल यूनिट का मतलब पार्टिशन कर देते हैं जैसे फर्स फ्लोर ग्राउंड फ्लोर तो यहाँ पर दो है यहाँ पर नंबर ओफ आइडिन्टिकल यूनिट एक है यहाँ पर number of identical unit 3 है सर इसका क्या मतलब होता है अभी हम 23 के situations देखेंग अभी clear हो जाएगा पहले तो हम starting कर लेते हैं municipal value सर municipal value कितने दे रखें एक 20 अगला और तीसरे का 60,000 fair rent सर fair rent क्या है टेड़ लाग उससे अगला 75 उससे अगला तो सर अब देखते हैं higher की बात करेंगे इसमें से जो की आएगा हमारा fr 1.5,000,000 1 fr, 1 अब इसके अंदर चेक करते हैं standard rent standard rent क्या है 31 80 72 इन दोनों में से लेंगे lower जिसे बोलेंगे ER यानि expected rent तो क्या हैगा एक छोटा सा सवाल रह गया के municipal tax अगर house property की बात कर रहे हैं मैं note में उसको mention कर देता हूँ मैं उझे करते गरते याद हो गया मैं बीच में interrupt कर रहा हूँ note में अगर घर आपका घर की बात कर रहा हूँ अगर self occupied हुआ यानि आप घर में खुदी रह रहे हैं और municipal tax आप paid करते हैं तो आपको not allowed है आगे situation में मैं समझाऊँगा ठीक है बस एक छोटा सा note देना था आगे situation में समझा दूँगा चलिए सर standard rent भी ले लिया हमने rent per unit देखे क्या कहता है ध्यान दीजिएगा rent per unit per annum तो सर actual rent क्या होगा 14 है न यहाँ पर दो unit है दो से multiply यहाँ पर कितने से multiply एक से यानी और सर यहाँ कितने से multiply तीन से यानी 33 सर अब इसके बाद इन दोनों में से higher जो निकल के आ जाएगा सर GAB GAB निकल के आएगा GAB GAB क्या है इन दोनों में से higher एक चालिस इन दोनों में से higher इन दोनों में से higher अब माइनस करने की बारी आ गई municipal tax जो हमने सीखा है अभी तक उसको हमें apply करने का time आ गया है पहले में कहता है सर बारा हजार रुपे municipal tax है अच्छा दिखने रहा पहले में कहता है बारा हजार municipal tax है due but not paid due तो हुआ लेकिन payment नहीं किया जी मैंने अभी तो क्या municipal tax माइनस कर सकते हैं नहीं कर सकते जवाब है दूसरे में पहले वाला समझ में आए क्यों नहीं minus किया क्योंकि due paid ही नहीं किया उसने ठीक है दूसरे में कहता है सर आठ हजार रुपे for last year पिछले साल का आठ हजार paid this year ठीक है सर एंड नो हजार रुपे current year due but not paid तो कहने का मतलब है सर इस बार हमने आठ हजार पिछले साल वाला payment तो किया है इस साल वाला नो हजार payment ही नहीं किया तो बताइए कितना minus करें तो बिल्कुल सही जवाब यहाँ पे minus किया जाएगा बच्चों ने सभी ने सही जवाब दे दिया आठ हजार रुपे minus किया जाएगा छीक है अगला third case देखते हैं third case का answer कौन बताता है 60,000 it include 54,000 paid advance in next 9 years कितना minus करें 9 साल का advance है एक साल का नहीं 9 साल का advance क्या हम minus कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं सर कर सकते हैं paid कर दिया ना अपने कितना भी advance payment करो कर सकते हैं तो जवाब है सर 60,000 तो मेरे इसाब से आपको ये जो if what आता इस point में वो clear हो गया होगा तो इस सवाल में हमने ने भी निकालना सीख लिया that is 140 आपके किताब में वैसे solution भी है आप चेक कर सकते हो तो ये कितना आजाएगा 72 76 और ये 12 सर ये आगया हमारा सवाल नंबर दो किसी को कोई परिशानी कोई दिक्कत तो बता दीजिए फिर हम अगले concept पे चलेंगे municipal टेक्स खतम